हेलो क्लास इलेवेंथ, आप सभी का मेरी इकोनॉमिक्स की क्लास में वेलकम है। हम यहाँ chapter number first Indian economic on the eve of independence पढ़ रहे थे। आज की क्लास में हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा agriculture sector at the eve of independent. Last class में हमने, यानी कि प्रीवियस क्लास में हमने यही देखा था कि जो कॉलोनियल पीरियड था, जो 200 ईयर का, उससे पहले हमारे इंडिया की इकोनॉमिक कितनी अच्छी थी और किस तरीके से एग्रीकल्चर पे पूरी पॉपुलेशन डिपेंड थी, हैंडीक्राफ्ट का अच्छा काम था, ये सब बातें हमने पढ़ी थी। आज की हमारी क्लास जो कि ध्यान दे at the eve of independence था, यानी कि जो 200 साल राज करके गए ब्रिटिश सरकार, उसके बाद में हमारी इकोनॉमी की क्या स्थिति रह गई थी। इंडिपेंडेंस के पहले वाली रात को हम हम ये सारी चीज़ें डिस्कशन कर रहे हैं। तो इसी में हम देखेंगे कि एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल सेक्टर और फॉरेन ट्रेड किस तरीके से कैसे इफ़ेक्ट हुआ है, वो ही देखेंगे। तो आज की क्लास में हम एग्रीकल्चर को समझते हैं, क्योंकि हमने ये देखा था कि एग्रीकल्चर में ही बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट थी इंडियन की इकोनॉमी, तो उसको किस तरीके के एटी फाइव परसेंट तो कम से कम एग्रीकल्चर में डिपेंड थी, तो उसको किस तरीके से इफेक्ट करके गए हैं वही हम देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट हमारा रहेगा land tenure system. Land tenure का मतलब मैं यहाँ ये कहूँ कि टेन्योर का मतलब ये होता है कि कोई भी ज़मींदार सिस्टम, यानी कि कोई एक ज़मींदार उस पर पूरा हक कर लेता अपनी ज़मीन के ऊपर, ठीक है। जैसे कि आपने टैक्स वर्ड सुना होगा, लगान, तो ये वही क्या है, जो लगान ले रहे थे वो कौन थे, ज़मींदार थे, ठीक है। तो ये कहा गया था कि ज़मीन के ऊपर जो अधिकार था वो अब किसानों का न होकर के ब्रिटिश गवर्नमेंट का हो गया था। देखते हैं, under this system ownership right of the land was transfer from farmer to zamindar, ठीक है। यहाँ ये कहा गया कि इस सिस्टम में क्या होता है कि जो ऑनरशिप होती है, यानी कि जो राइट होता है उस ज़मीन का, जो अधिकार होता है, वो फार्मर का यानी किसानों का नहीं होकर किसका हो गया था, ज़मींदारों का हो गया था। उसमें क्या होता था कि was the nominal head of the land, उस नॉमिनल हेड अब उसका कौन हो गया था, ज़मींदार हो गया था। वो collect the revenue from the farmer, वो ज़मींदार क्या करते थे, तो यहाँ बताया गया collect the revenue from farmer. Farmer से क्या करते थे, उस कृषि जो भी उस एरिया में एग्रीकल्चर किया जाता था, यानी कि जो खेती की जाती थी, वो सारा का सारा वसूल कौन कर लेते थे, ज़मींदार, जिसको हमने क्या वर्ड लिया है, लगान। लगान हमने मूवी भी देखी है, उसमें ही पूरा ये सब भी बताया गया है, सभी तरीके की पूरी बातें बताई गई है आपको स्टोरी रूप में। तो वहाँ ये बताया जाता था कि ठीक है, कई हद तक ठीक है, टैक्स अभी भी हम वसूल करते हैं। टैक्स जो वर्ड है यानी लगान है वो अब अभी भी वसूल करते हैं। अभी भी गवर्नमेंट क्या करती है, हमारी इनकम का कुछ हिस्सा हमसे लेती है टैक्स के रूप में। बट अब क्या होता है कि टैक्स के रूप में जो हमारी गवर्नमेंट हमसे लेती भी है तो उसके बदले में हमारे जैसे कि स्कूल है, हॉस्पिटल है, या मैं ये कहूँ ट्रांसपोर्टेशन है, रेलवेज़ है, इन सभी की सुविधाएँ क्या है वो दे रही है। टैक्स लेने के बीस परसेंट या तीस परसेंट जो भी टैक्स ले रही है उसके एवज़ में गवर्नमेंट हमारे लिए रोड बनवा रही है, ट्रांसपोर्टेशन साधन अच्छे कर रही है, हॉस्पिटल बनवा रही है। बट पहले क्या होता था, ये लगान को क्यों इतना बुरा माना जाता था, क्योंकि जो ब्रिटिश सरकार थी अब जैसे कृषि कर रही है वहाँ उसमें उपजाऊ भूमि के लिए उसे बीज भी चाहिए और भी सब चीज़ें, वो सुविधाएँ नहीं देती थी, बल्कि क्या करती थी वो जितनी भी कृषि वो होती थी, फसल होती थी, वो सारा क्या करती थी अपने अंडर में ले लेती थी और उस ज़मीन के और वो क्या लेती थी, लगान लेती थी। अब क्या होता है, जिस, जिस हिसाब से इनकम हुई, पाँच लाख की इनकम उसका दस परसेंट, अगर इनकम कम हुई तो हमें टैक्स भी कम देना पड़ता है। बट पहले क्या होता था, इनकम हो मत हो, पाँच हज़ार रुपये आपको अपनी ही ज़मीन के रेंट देने पड़ते थे। इस तरीके से कुछ सिस्टम को बिगाड़ दिया था, तो वहाँ क्या होता था, कृषि पूरी तरीके से डिपेंड हो गई थी। तो ये तो हुआ लैंड टेन्योर का, यानी कि हमारी ज़मीन को किस तरीके से अंग्रेज़ों ने ले लिया था। अब सेकंड पॉइंट हमारा इंपॉर्टेंट आ जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में कि कॉमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। ये कॉमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर क्या है? कॉमर्शलाइजेशन यानी हमने कॉमर्स लिया ही है तो हमें पता है कि बिजनेस के रूप में एग्रीकल्चर को लेना। हमने प्रीवियस क्लास में यही देखा था कि हम एग्रीकल्चर करते हैं पर वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए करते हैं, कोई भी तरीके का बिजनेस या पैसे कमाने के लिए नहीं करते थे। बट अब क्या हो गया था, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर को भी क्या कर दिया था, कॉमर्स के रूप में, यानी कि बिजनेस के रूप में, कमाने के रूप में कर दिया था। वो कैसे देखते हैं। कहा गया कि production of cash crops, production of cash crops, ध्यान दे, कैश क्रॉप्स का मतलब ये नहीं कि नगद फसल होने लगी थी, ऐसा कुछ नहीं है। वो ऐसी फसलें, कैश क्रॉप का मतलब ये होता है कि वो क्रॉप्स जिनसे आप पैसे मिलते हो, वो क्रॉप्स जिनसे पैसे मिलते हो वो कंजम्पशन के लिए नहीं बल्कि एक पैसे के ज़रिए, जैसे कि जैसे दाल है, गेहूँ है, चावल है, राइस वगैरह, इन सबसे तो हम क्या करते हैं, हम सेल्फ कंजम्पशन कर देते हैं और जो बचता है वो हम दूसरों को दे देते थे। बट अब क्या होने लगी थी, आपको बताया गया है कॉटन या इंडिगो। कॉटन यानी कि जूट, इंडिगो वर्ड जैसे कि हमने बचपन में हिस्ट्री में पढ़ा है कि नील की खेती, नील की खेती यानी कि जो नील वगैरह होती है उसकी क्या होती है, वो खेती कराई जाती थी। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया था, यहाँ पर वो खेती करवाने लगे थे जिससे कि कंजम्पशन नहीं होता था। कोई भी ऐसी गुड्स बनाई जाती थी जैसे कि कॉटन है, जूट है, ये सब तो क्या है कि कंजम्पशन नहीं किया जाता पर उनसे पैसे कमाया जाता है। अब ये नील की खेती यानी कि इंडिगो से हमें क्या पता चलता है कि वहाँ पे ये खेती की जाती थी, तो जहाँ इंडिगो की खेती की जाती है वहाँ की जो भी ज़मीन होती है वो क्या हो जाती है, उपजाऊ नहीं रहती, वहाँ और कोई सा भी प्रोडक्शन नहीं हो सकता था, ठीक है। तो यहाँ क्या किया, एग्रीकल्चर को इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया कॉमर्शलाइजेशन के पैसे के रूप में। पैसे की ज़रूरत सभी को होती थी, तो क्या करने लग गए थे सब, वो सभी खेती जैसे कि गेहूँ वगैरह न लगा करके सभी क्या करने लग गए थे, कॉटन है या फिर जूट है या फिर इंडिगो यानी कि नील वगैरह लगाने लग गए थे, क्योंकि पैसे का लालच दे दिया था। और इधर क्या कर रहे थे, जो हमारे देश की जो अच्छी उपजाऊ भूमि थी उसको ख़त्म कर रहे थे, क्योंकि नील की खेती के बाद में कोई और उपजाऊ कोई और फसल वहाँ पे नहीं हो सकती थी। और सेकंड रीज़न ये भी हो गया था कि यहाँ की जो कॉटन और इंडिगो ये कच्चे माल के रूप में लेकर के चले जाते थे। वो कैसे, आगे देखते हैं कि farmer was given high price for the cash. ऐसा वो क्यों करने लग गए थे प्रोडक्शन, क्योंकि उस बदले में जो अगर कैश क्रॉप है जैसे कि कॉटन वगैरह, ये अगर आप लगाओगे तो हम आपको हाई प्राइस देंगे। तो उस समय क्या हो गया था, पैसों की तंगी थी, कुछ ऐसा था नहीं, तो सभी किसान क्या करने लग गए थे, वो इसी सिस्टम में इनडायरेक्टली जुड़ गए थे। थर्ड पॉइंट आता है हमारा, थर्ड पॉइंट हम देखेंगे जो कहा गया कि Britisher use then as raw material. British government ने बहुत ही अजीब गंदी नीति ये अपनाई थी पॉलिसी कि इधर हमारा पूरा एग्रीकल्चर ख़त्म किया और यहाँ एग्रीकल्चर वाली जो भूमि थी वो भी ख़त्म कर दी। और फिर क्या हुआ, जैसे कि इंडिगो वगैरह ये था या फिर कॉटन वगैरह था, ये ऐसा कॉटन जो ये रॉ मटेरियल था वो क्या करते थे, अपने देश में लेकर के चले जाते थे, ब्रिटिश में लेकर के जा कर के वहाँ जो इंडस्ट्री सेक्टर, क्योंकि हमारे यहाँ इंडस्ट्री सेक्टर था नहीं, हमारे तो एग्रीकल्चर ही था, वहाँ इंडस्ट्री सेक्टर में जा कर के कपड़ा बना कर के लाते और हमें ही क्या करते थे, बेच देते थे। तो हमारा क्या हो रहा था, हमारे ही कच्चे माल को ले जा कर के और हमें ही वापस ला कर के बेच देते, तो हमें दो तरीके से हमारे क्या होता था, शोषण होता था। तो इस तरीके से कुछ उन्होंने एग्रीकल्चर को ख़त्म कर दिया था। आगे और देखते हैं इसे कि भूमि कार्यकाल प्रणाली क्या होता है, हिंदी में एक बार देख लेते हैं। इस प्रणाली के तहत भूमि का स्वामित्व अधिकार किसानों से जमींदारों को हस्तांतरित कर दिया गया था और जो कि राजस्व रूप किसानों, जिसे कि लगान बोला जाता है, उसे हिंदी में राजस्व बोला जाता है, को एकत्रित करने वाली भूमि का नाम मात्र प्रमुख था। सेकंड पॉइंट, कृषि का व्यवसायीकरण, ठीक है ना, कॉमर्शलाइजेशन का मतलब नकदी फसल जैसे कि कपास या नील का उत्पादन होने लगा। किसानों को नगद फसल के लिए अधिक मूल्य देने पड़े। नगद फसल यानी कि जैसे कपास वगैरह, कोई भी सेल्फ कमर्शियल कंजम्पशन नहीं, अदर। अंग्रेज उन्हें कच्चे माल के रूप में उपयोग करने लगे थे, ठीक है।
लो लेवल की प्रोडक्टिविटी होने लगी थी। थर्ड पॉइंट है, टू पॉइंट हमने यहाँ अभी देखे, एक तो था लैंड टेन्योर, कृषि सेक्टर में हमने फर्स्ट देखा लैंड टेन्योर, सेकंड देखा हमने कॉमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। देखिए ये एग्रीकल्चर जो पॉइंट है ये तीन नंबर का हमारे एग्जाम में ज़रूर आता है, तो ये आप ध्यान से सुने। अब थर्ड हमारा पॉइंट आ रहा है इसी में ही, low level of productivity. Productivity से आप क्या समझते हैं कि सपोज़ ये एक हमारा फील्ड है यानी कि खेत है, इसी खेत की कैपेसिटी है हमारे हिसाब से कि दस के जी अनाज यहाँ पे होता है, पर वो ही जना उतनी मतलब उसी इतनी ही भूमि में अगर कहे कि हम सौ के जी अनाज लगा सकते हैं, तो यानी कैपेसिटी क्या है इसकी, प्रोडक्टिविटी तो प्रोडक्टिविटी तो यहाँ पे हम बता रहे हैं कि सौ के जी की, पर हम लगा कितना पा रहे हैं, दस के जी ही लगा पाते थे। यानी कि हमारी ज़मीनों की क्या हो गई थी, प्रोडक्टिविटी जो थी वो कम हो गई थी, लो हो गई थी। वो क्या रीज़न था? फर्स्ट रीज़न तो था लैक ऑफ इरिगेशन फैसिलिटी। ये इरिगेशन क्या होता है? इरिगेशन का मतलब होता है सिंचाई व्यवस्था, यानी कि पानी का कोई और साधन नहीं था, केवल बारिश पे ही क्या होते थे, डिपेंड होते। ये सभी चीज़ें हम लगान मूवी में भी देखते हैं, बारिश के लिए गाना बनाया गया उसी तरीके से। क्यों? क्योंकि वो सारा डिपेंड उसी में ही था, प्रोडक्टिविटी सब उसी में डिपेंड थी, कोई और संचार के सॉरी सिंचाई के साधन नहीं थे। इरिगेशन का मतलब वही होता है। और सेकंड होता है लैक ऑफ टेक्नोलॉजी, कोई भी तरीके की टेक्नोलॉजी उपलब्ध नहीं थी। और negligible use of fertilization, fertilization जैसे कि बीज है, कोई उपजाऊ के लिए कोई दवाई, रसायन पदार्थ है, ये सब भी क्या था, इंडिया का कोई भी ऐसा विश्वास नहीं था, क्योंकि यहाँ की भूमि इतनी उपजाऊ थी, वो अब ख़राब कर दी गई थी। तो यही सभी रीज़न के कारण क्या हुआ था, हमारी प्रोडक्टिविटी भी कम हो गई और एग्रीकल्चर सेक्टर को बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था। तो ये हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर था। अब नेक्स्ट हम देखते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर की, कि इंडस्ट्रियल सेक्टर को किस तरीके से अंग्रेज़ों ने या ब्रिटिश गवर्नमेंट ने नुकसान पहुंचाया था। वैसे तो देखा जाए तो ऑलरेडी ही हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल सेक्टर में इतना डेवलपमेंट नहीं था, क्योंकि सभी क्या थे, एग्रीकल्चर सेक्टर में ही डिपेंड थे। पर फिर भी at the eve of independent, यानी कि उस समय हम देखते हैं कि हमारी अब क्या स्थिति रह गई थी। तो फर्स्ट पॉइंट आएगा इसमें कि decline of handicraft industry, decline of handicraft industry. क्योंकि हाँ, आप सभी को हम मैंने प्रीवियस क्लास में भी बताया था कि हमारे यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट यानी कि हस्तशिल्प में बहुत अच्छी पैठ थी, पूरी दुनिया में भारत बहुत अच्छे से जाना जाता था, पर उसको किस तरीके से डिलाइन किया यानी कि कम किया, ठीक है। तो देखते हैं, force the people to Force the people indirectly in agriculture to fields de industrialization. तो यानी यहाँ कहा गया है कि फोर्स किया गया एग्रीकल्चर सेक्टर में, ठीक है ना। एग्रीकल्चर सेक्टर भी कैसा है, जो कि कैश क्रॉप ले रहा हो, समझ रहे हैं। अब कहा गया कि ये टू फील्ड्स में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन किया गया। देखिए ध्यान दे, इंडस्ट्री का मतलब आप समझते होंगे, पर डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है इंडस्ट्री बनाना नहीं, जो हमारे यहाँ इंडस्ट्री थोड़ी बहुत भी थी हैंडीक्राफ्ट की भी, उसको भी ख़त्म कर देना। कैसे ख़त्म कर दिया, एग्रीकल्चर सेक्टर के रूप में ले जा करके। और बाकी टू पॉइंट्स और हम देखते हैं, कन्वर्ट कर दिया, convert into sorry convert India into the supply of raw material. केवल एग्रीकल्चर रूप में लेकर के गए तो यहाँ पे जो इंडस्ट्री को जो था वो एक रॉ मटेरियल के रूप में ही बस रॉ मटेरियल उपलब्ध कराने के लिए एक सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल बन करके रह गया था इंडिया। और develop India as a market for Britain, जो मार्केट था ब्रिटेन का वो कौन बन के रह गया था, इंडिया। यहाँ की जितनी भी रॉ मटेरियल थी, सपोज़ मैं आपको एग्जांपल दूँ कि यहाँ के रॉ मटेरियल में देखा जाए जैसे नील है या फिर मैं कॉटन है, रुई लेकर के चले गए पाँच सौ रुपये टन के हिसाब से, ठीक है। वहाँ से जो कपड़ा बना करके लाए वो पाँच हज़ार दस, ये मान के चलो दस सूट बना करके लाए तो वो पाँच हज़ार के हिसाब से बेच दिए। लेकर के तो पाँच सौ का ही माल लेकर गए थे, हमारे पास से तो क्या मिला हमें पाँच सौ रुपये। हमारे ही पाँच सौ रुपये की जूट से या फिर कॉटन से जो कपड़े बना करके लाए वो पाँच पाँच हज़ार में बेचे, यानी पचास हज़ार वो कमा करके चले गए। इस तरीके से क्या करते थे, डबल इफेक्ट करते थे, क्योंकि हमारे यहाँ इंडस्ट्री इतनी थी नहीं, थी उसको ख़त्म कर दिया, सभी का दिमाग एग्रीकल्चर में डाल दिया, इधर उपजाऊ भूमि भी ख़त्म कर दी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, हैंडीक्राफ्ट जो था उसको और डिलाइन कर दिया, ठीक है। आगे का आ गया डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेटरी ट्रेड पॉलिसी। कैसे देखते हैं, unrestricted enter of British government. ये क्या किया गया, जो ट्रेड पॉलिसी जो थी यानी कि जो टैक्स की जो पॉलिसी थी उसको क्या कर दिया, unrestricted enter of British government goods. जो भी माल बन कर के आता था, कच्चा माल लेकर के गए ब्रिटिश सरकार, वहाँ से जो ब्रिटिश से यानी कि माल जो लेकर के यहाँ आ रहे हैं उस समय टैक्स नहीं लगाया जाता था। पचास पाँच हज़ार का माल वो यहाँ आकर के आसानी से ले जाते थे, ठीक है। उस समय टैक्स नहीं लगाते थे क्योंकि सारा जो ब्रिटिश सरकार था वो अपने ही हिसाब से टैक्स की पॉलिसी अपनाने लग गया था। सेकंड क्या था, tariff free export of raw material, यानी कि दोनों तरह से मार हो रही थी। हमारे यहाँ से जो रॉ मटेरियल जाता था उसमें टैक्स मना कर दिया और वहाँ से जो फाइनल गुड्स बन के आ रहा था उसमें टैक्स का मना कर दिया। बट क्या करते थे, heavy duty on export of India handicraft protection. पर जब इंडिया के जो लोग हैंडीक्राफ्ट का जो अपने हाथ से बना हुआ माल अगर बेचते थे बाहर, मान लीजिए कि जैसे कोई जूट की कटो टोकरी वगैरह या फिर कोई फर्नीचर वगैरह, ये जो बेचते थे, तो जब इंडिया का बना बनाया माल जो बाहर जाता था उसमें तो हैवी रेट से क्या कर, दुगनी गति, दुगनी रेट से क्या कर दिया था, टैक्स लगा दिया था, पर वहाँ से आने वाला और यहाँ के रॉ मटेरियल में नहीं किया था। तो इस तरीके से पूरे इंडस्ट्री सेक्टर को ख़त्म कर दिया था, ठीक है। थर्ड पॉइंट आ जाता है कि competition for machine made production. कैसे कि कंपटीशन हो गया था क्योंकि हमारे पास में इंडस्ट्री सेक्टर बहुत कम था, वहाँ पे ज़्यादा था। तो जो चीज़ें हम हाथों से, जैसे कि मैं ये मान के चलूँ कि एक स्वेटर भी थी तो वो हाथ से मैं दस दिन में दस वर्कर लगा करके दस बना रही थी। वहाँ क्या हो रहा था, ब्रिटिश में एक सेकंड में दस मशीन, मशीनों से क्या होती स्वेटर बन के तैयार होती। तो ये अजीब सा कंपटीशन कर दिया था। इससे क्या हुआ था, तो यहाँ के लोग डीमोटिवेट होकर के काम नहीं कर पा रहे थे। Lack of capital goods industry और फिफ्थ हमारा आता है कि change in pattern of demand. वहाँ की जो अच्छी अच्छी जो मशीनों से बन के आती थी वो ऐसा पैटर्न था कि पूरे यहाँ के इंडिया के लोगों को भी वही आसान लगने लग गया था, वही फैशन क्या होने लगी थी, उनकी डिमांड को भी क्या कर दिया था, चेंज कर दिया था। यहाँ के जो हस्तशिल्प जो बना कर देते थे वो इंडिया के लोगों को ही नहीं पसंद आने लगा था। इस तरीके से पूरा हमारा माहौल कर दिया था, ठीक है ना। मशीन निर्मित जो भी उत्पादन थे उसको क्या कर दिया था, प्रतिस्पर्धा हो गई थी। तो ये हमारा क्या था, इंडस्ट्रियल को किस तरीके से ख़त्म किया वो हमने समझा। एग्रीकल्चर सेक्टर को किस तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ख़त्म किया, तो हमने स्वतंत्रता से पूर्व at the eve of independence से पूर्व हमारी एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल सेक्टर की क्या हालत रह गई थी वो तो हमने पढ़ लिया है। आई होप आप सभी को समझ में भी आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि फॉरेन ट्रेड यानी कि जो विदेशी व्यापार को था वो किस तरीके से इफेक्ट किया था, और डेमोक्रेसी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सब के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। So thank you.